नमस्कार दोस्तों, Geometry की इस क्लास में आप सभी का मैं एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं सर्कल वृत्त का पार्ट 11, ठीक है। चलिए, तो सर्कल वृत्त का पार्ट 11, ठीक है। आज बच्चों हम टोटली तीन प्रकार के questions करने वाले हैं, उनमें से पहला प्रकार आपके सामने है, ठीक है। चलिए तो ध्यान देना, ये कौन सा प्रकार है? एक सर्कल के ऊपर क्या बना हुआ है? क्वाड्रिलेटरल चिपका हुआ है, बिल्कुल। क्वाड्रिलेटरल मतलब चार भुजाओं वाला, मतलब चतुर्भुज, ठीक है। तो एक सर्कल के ऊपर एक क्वाड्रिलेटरल बना हुआ है, एक चतुर्भुज बना हुआ है, ठीक है। दोस्तों ऐसा आप जब भी देखोगे तो आपके दिमाग में तुरंत क्या क्लिक करना चाहिए, वो ये रहा साइड में, A B plus C D बराबर B C plus A D, ठीक है। ये देखने में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, इसको हटाओ। ये क्या लिखा हुआ है इधर समझो आप लोग। A B plus C D, सामने सामने वाले लोग जो है ना उनको एक साइड रख लो, A B plus C D, और जो दूसरे सामने वाले लोग हैं ये दोनों B C plus A D, इनको अलग रख लो आप लोग। तो ये दोनों जोड़े आपस में बराबर होते हैं, ठीक है। A B plus C D ये दोनों बराबर, ये दोनों B C plus A D, ठीक है। बस इतना सा ध्यान में रखना है आपको। अब मैं आपको इसका प्रूफ देता हूं कि ऐसा होता कैसे है, ये सामने सामने वाले बराबर कैसे हो जाते हैं, ठीक है। चलिए मैं आपको प्रूफ देता हूं इस चीज का, ठीक है। तो चलिए ध्यान से देखिएगा आप लोग। अच्छा, इसका नाम मैं ई रख देता हूँ, जहां पे ये सर्कल और ये टच है। यहाँ भी ये सर्कल और ये लाइन जहाँ टच है उसका नाम मैं एफ रख देता हूँ, और इसका मैं जी नाम रख देता हूँ, और इसका मैं एच रख देता हूँ, ठीक है। चलिए ये मैंने नाम रख दिए चारों। अब आप लोग देखिए, दो मिनट के लिए मैं ए से ई को, ए से लेके ई तक को अगर एक्स मान लूँ, एक्स, तो मुझे बताओ क्या ए से लेके एच भी एक्स होगा? क्यों होगा ऐसा? अगर ए से ई एक्स है तो क्या ए से एच भी एक्स होगा? देखिए ऐसा क्यों होगा, क्योंकि हम लोगों ने ये पढ़ा हुआ है किसी भी सर्कल पे एक पॉइंट से अगर दो टेंजेंट, दो स्पर्श रेखाएं जा रही हों, ठीक है, ये ऐसे दो टेंजेंट जा रही हों, तो ये दोनों की दोनों स्पर्श रेखाएं आपस में बराबर होती है, दोनों टेंजेंट बराबर होते हैं, ऐसा हम पिछली कई क्लासों में पढ़ते आए हैं, ठीक है। देखिए यहाँ भी क्या हुआ, ए पॉइंट से दो टेंजेंट जा रहा है, एक ई पे जा रहा है, एक एच पे जा रहा है, तो ये दोनों ए और एच आपस में बराबर होंगे ही होंगे। ऐसे ही देखिए बी पॉइंट से भी दो टेंजेंट जा रहे हैं, एक ये जा रहा है, एक ये जा रहा है, तो मुझे बताओ अगर ये इतना इतना वाई हो जाएगा तो ये इतना इतना भी क्या होगा, वाई होगा, होगा या नहीं होगा, ठीक है। चलिए अब आप ध्यान देना, ये सी से भी दो टेंजेंट जा रहे हैं, तो मुझे बताओ इतना इतना अगर जेड होगा तो ये इतना इतना भी कितना होगा, जेड होगा, होगा या नहीं होगा, ठीक है। अच्छा इसे डी से भी जा रहे हैं, इतना इतना अगर डब्ल्यू होगा तो इतना इतना भी मैं डब्ल्यू मान लूँ, ठीक है। ये देखिए आप लोग, समझ आया आप लोगों को। अब आप लोग अगर ध्यान से देख रहे हैं, अच्छा मुझे बताएं ए बी के अंदर क्या क्या शामिल हो गया, ए से लेके बी तक एक्स और वाई दोनों आ गए, इतना एक्स इतना वाई, मतलब मैं यहाँ एक्स प्लस वाई लिख लूँ ए बी के लिए, ठीक है। अच्छा आप सामने देखो सी डी, सी डी में क्या क्या आ गया, सी डी में जेड और डब्ल्यू आ गया आपके सामने, ये जेड है और ये डब्ल्यू है, ठीक है, ये जेड प्लस डब्ल्यू आ गया आपके सामने। अच्छा, अब मुझे बताएं कि बी सी में क्या आ गया। बी सी में अगर आप लोग देख रहे हैं तो एक वाई आ गया और एक जेड आ गया है, तो मैं यहाँ वाई प्लस जेड लिख लूँ। ऐसे ही आप लोग बताएं ए डी में क्या आ गया, तो ए डी में अगर आप लोग बोलेंगे कि एक्स और डब्ल्यू दोनों आ गए, तो मुझे बताओ इन दोनों जोड़ों को एक साइड रख लो, इन दोनों जोड़ों को एक साइड रख लो। अब इन दोनों जोड़ों के चारों लोगों को देखो, एक्स वाई डब्ल्यू जेड दोनों लोग शामिल है यहाँ पे, यहाँ भी एक्स वाई डब्ल्यू जेड ये भी चारों शामिल है, इधर भी चारों शामिल है, इधर भी चारों शामिल है। तो A B plus C D मिला के बोल रहे हैं कि हम चारों के चारों लोगों को समेट के बैठे हैं एक्स वाई डब्ल्यू जेड को। B C plus A D मिला के भी बोल रहे हैं कि हम चारों के चारों लोगों को समेट के बैठे हैं। इसका मतलब A B plus C D किसके बराबर हो गया, B C plus A D के। तो दोस्तों आप लोग ध्यान रखेंगे, सामने सामने वाली साइड्स हमेशा आपस में क्या होती है, बराबर होती है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अब इन पे बेस्ड मैं क्वेश्चन करवाता हूँ आप लोगों को, ठीक है। पहला ही क्वेश्चन देखिए आप लोग, ये आ रहा आपके सामने, मेंस 2013 में पूछा गया ये क्वेश्चन, ठीक है, SSC CGL टीयर 2 2013, ठीक है। चलिए ध्यान देना, इसमें आपको ए बी छः दिया है, ये जो ए बी है ना ये छः दिया है, बी सी सेवन पॉइंट फाइव, ये बी सी जो है सेवन पॉइंट फाइव, सी डी तीन, ये सी डी जो है ये तीन दिया है हम लोगों को, डी ए निकालना है। अब दोस्तों देखो ये कितना आसान हो जाएगा अगर हम लोगों ने वो पढ़ लिया तो। ये मेंस 2013 में पूछा गया क्वेश्चन था, ठीक है, कितना आसान हो जाएगा। आप देखो हमने पढ़ा है कि सामने सामने वाले को जोड़ के एक साइड रख लो, तीन प्लस छः ये एक साइड, और इन दोनों को एक साइड रख लो, एक है सेवन पॉइंट फाइव प्लस एक है हमारा ए डी ये, तो तीन और छः कितने हो गए, नौ हो गए। नौ में से अब ये साढ़े सात जाएंगे तो कितने बचेंगे, वन पॉइंट फाइव बचेगा हमारे पास। दोस्तों ये हो गया आंसर हमारा ए डी। ऐसे क्वेश्चन भी मेंस में पूछ लिए जाते हैं, ठीक है, तो ध्यान रहे आप लोगों को, ठीक है। चलिए दोस्तों ये अगला क्वेश्चन जो है देख लो अच्छे से, सेम क्वेश्चन है, ए बी दिया है, बी सी दिया है, सी डी दिया है, डी है, चारों साइड्स दी हैं। दोस्तों एक्स की वैल्यू आपको बतानी है। ये क्वेश्चन आप लोग ही मुझे करके इसका आंसर कमेंट्स में पास करेंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट्स में चाहिए। ए बी दिया है two x plus three, B C दिया है three x minus one, C D है एक्स प्लस सिक्स और डी है एक्स प्लस फोर। एक्स बराबर क्वेश्चन मार्क, मुझे आंसर चाहिए इसका, ठीक है, कमेंट्स में। चलिए अब देखिए 2013 के मेंस में अभी जो क्वेश्चन करा था हमने वो कितना आसान था, और अब ये देखना आप मेंस 2017 में समय के साथ चीजें कितनी अच्छी और कितनी डिफिकल्ट हो जाती है आप लोग देखिएगा, है ना, यहाँ आपको पता लगेगा। चलिए तो ये डिफिकल्ट चीज को मैं बहुत आसान बना दूंगा अब आपके सामने, देखिए आप लोग। सेम पैटर्न का क्वेश्चन है, हमारे दिमाग में तो सेम आएगा, सामने सामने वालों को जोड़ दो, लेकिन भैया यहाँ चीजें जोड़ने वाली दी ही नहीं है आप लोगों को।
यहाँ क्या दिए, एंगल्स दिए हैं, R S P S R Q दोनों साठ साठ के हैं, P Q R Q P S एक सौ बीस बीस के हैं। यानी ये चारों कोने दिए गए हैं हमें, दो कोने साठ के हैं और दो कोने एक सौ बीस के, और इसकी रेडियस भी दी है। रेडियस कितनी दी है हमें, नौ सेंटीमीटर, ठीक है। अब ध्यान देना, चलो सबसे पहले हम रेडियस ही फिट कर लेते हैं। रेडियस हमें नौ दी है ना, तो आप लोग ध्यान देना, कहीं भी सर्कल के कॉर्नर तक ले जाऊं मैं, यहाँ तक ले गया, ठीक है। ये रेडियस हमें कितने सेंटीमीटर दी गई है, नौ सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए मैंने यहाँ लिख ली नौ सेंटीमीटर। अब आप लोग देखें, एंगल आर एस पी दिया है हमें साठ का, आर एस पी ये पूरा, ये पूरा का पूरा एंगल कितने डिग्री का है, साठ डिग्री का है, सिक्सटी डिग्री का है, ठीक है। अब आप लोग ध्यान दीजिए, ठीक है, अगली चीज, एक मिनट, हाँ अब आप लोग ध्यान दीजिएगा दोस्तों, अगली चीज, ये आर एस पी एंगल साठ डिग्री का हो गया आपके सामने, ठीक है। अब देखिए अगला एंगल हमें एक और कौन सा साठ का दिया, ये S R Q, S R Q ये वाला, ये भी दोस्तों हमें कितने डिग्री का दिया है, साठ डिग्री का, है ना। अभी बस मैं जो वैल्यू दी वो फिट कर रहा हूँ, बड़ी आसानी से क्वेश्चन कर देंगे, अभी हमने सोल्व करना चालू करा ही नहीं है, ठीक है। जो जो ये लोग दे रहे हैं वो हम फिट कर रहे हैं। अच्छा angle P Q R, P Q R ये भी एक सौ बीस का है, ये वाला एंगल हमें दिया एक सौ बीस डिग्री का, ठीक है। अच्छा और angle Q P S, Q P S मतलब ये वाला, ये वाला भी दिया है हम लोगों को एक सौ बीस डिग्री का, ठीक है। अच्छा आर नाइन दिया और ये चारों एंगल दिए हमने फिट कर लिया। आपसे पूछा क्या जा रहा है, पेरीमीटर ऑफ क्वाड्रिलेटरल, चतुर्भुज का परिमाप, पेरीमीटर यानी परिमाप। दोस्तों समझते हैं आप परिमाप क्या होता है? परिमाप मतलब कि इस चतुर्भुज की चारों भुजाओं को जोड़ दो आप, P Q plus Q R plus R S plus S P बराबर क्वेश्चन मार्क, यानी आपको चारों भुजाओं का योग निकाल के देना है, सम निकाल के देना है, है ना। हमारे पास एक भी भुजा नहीं है और चारों भुजाओं का योग पूछ लिया हमसे उन्होंने। अब देखिए हम लोग कैसे निकालेंगे योग, आप लोग ध्यान देना, ठीक है, बड़ा आसान होगा और आप लोगों को बहुत मजा आएगा क्वेश्चन करने के बाद। मैं क्या कर रहा हूँ, बस एक लाइन इस सेंटर से जोड़ रहा हूँ, यहाँ से ये जोड़ दी मैंने। अब मुझे बताएं ये पूरा साठ था तो क्या ये तीस तीस में बढ़ जाएगा, ये और ये बटेगा? देखिए ध्यान देना, मैं आपको याद दिलाता हूँ, हमने पिछली तीन चार क्लास में ये चीज़ पढ़ी है। किसी एक पॉइंट से जब दो टेंजेंट जाते हैं ना ऐसे, ये, और एक लाइन जब सेंटर पे भी जाती है ये, ठीक है, याद आया आपको कुछ ऐसा? तो ये जो सेंटर पे जाने वाली लाइन होती है ना, सेंटर पे जाने वाली लाइन, ये एक्स तो ये भी एक्स होता है, ये वाई तो ये भी वाई होता है, ऐसा होता था या नहीं होता था? तो ये जो सेंटर पे जाने वाली लाइन है ना, ये दो एंगल बाइसेक्टर होती थी, ये वाला भी एक्स तो ये वाला भी एक्स। ऐसे ही ये लाइन सेंटर पे जा रही है, तो ये साठ को तीस तीस में बांट देगी, तो ये एंगल कितने डिग्री का हो गया हमारा, तीस डिग्री का हो गया, ठीक है। और दोस्तों मुझे ये बताओ, सेंटर से आने वाली स्पर्श रेखा के ऊपर जो लाइन होती है वो कितने का एंगल बनाती है, नब्बे का बनाती है, बनाती है या नहीं? देखिए मैं आपको फिर याद दिलाता हूँ, ये देखिए ऐसा शेप जब भी होता है, ये टेंजेंट है, स्पर्श रेखा है। अब सेंटर से जब यहाँ पे लाइन आएगी तो वो डेफिनेटली नब्बे डिग्री का होगा, ठीक है। चलिए तो ये हो गया हमारा नब्बे डिग्री का, ठीक है। अब ध्यान देना आप लोग, हमारा पर्पस क्या है, ध्यान से सुनिएगा। ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया है, ठीक है, ये राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। दोस्तों ध्यान से सुनना आप लोग, इस राइट एंगल ट्रायंगल को मैं दो मिनट के लिए बाहर निकाल लेता हूँ, ठीक है, ताकि मैं आपको बहुत बेहतर समझा पाऊँ इस चीज़ को, ठीक है। तो देखिए आप लोग, ठीक है, ये राइट एंगल ट्रायंगल है हमारा, इसको मैं बाहर ले रहा हूँ। यहाँ पे कौन सा एंगल है, यहाँ पे तीस डिग्री का एंगल है, इसमें ये वाला, ये तीस डिग्री का है, यहाँ पे एस पॉइंट है, ठीक है। अच्छा दोस्तों मैं इस पॉइंट को है ना कुछ ना कुछ टी नाम दे देता हूँ, है ना। तो यहाँ मैंने टी लिख लिया और ये एंगल हमारा नाइन्टी का है और ऊपर ओ है हमारे पास, ठीक है। दोस्तों तीस डिग्री का केस है, ठीक है। अच्छा ये नब्बे तीस तो यहाँ साठ होगा, ठीक है, लेकिन उस साठ को भूल जाओ। मैंने आपको कल या परसों की क्लास में हम दो दिन से एक चीज़ लगातार पढ़ रहे थे कि तीस डिग्री का मामला जब भी होगा, ठीक है, तीस डिग्री का मामला जब भी होता है तो यहाँ पे वन, यहाँ पे टू और यहाँ पे रूट थ्री होता है। ये मैंने आपको याद करवाया है पिछली क्लासों में, ठीक है, और मैंने बताया भी था कि इसका डिटेल हम Trigonometry के अंदर देखेंगे बहुत अच्छे से, ठीक है। तो दोस्तों ध्यान देना आप लोग, ये वन, ये टू और ये रूट थ्री होता है, ये हमें याद रखना, ये थर्टी डिग्री के केस में। अब आप लोग ध्यान देना, हमारे पास ओ टी नौ सेंटीमीटर का है, ओ टी हमारे पास वन रेशियो का है, तो वन रेशियो बराबर कहीं ना कहीं नौ सेंटीमीटर हो गए दोस्तों, हुए या नहीं? मतलब वन रेशियो बराबर नौ सेंटीमीटर मतलब नाइन टाइम्स चल रहा है मामला। तो मुझे बताओ ये एस टी, ये नीचे वाला एस टी आ जाएगा हमारे पास। हम यही क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि दोस्तों हमें साइड्स बतानी है, चारों साइड निकाल के, तो ये वाला हिस्सा आ जाएगा तो फिर ये भी आ जाएगा, तो पहले हम ये तो निकाल लें एस टी, ठीक है। तो मुझे बताएं नाइन टाइम्स का रिलेशन चल रहा है तो रूट थ्री में भी मैंने नाइन टाइम्स कर दूं, तो ये हो गया हमारा नाइन रूट थ्री, ठीक है। ज़्यादा लेंथी नहीं होगा दोस्तों, ये अभी खत्म हो जाएगा, देखिएगा आप लोग, ठीक है। तो ये एस से लेके टी तक जो आया ना, एस से लेके टी तक, ये एस से लेके टी तक, ये यहाँ से यहाँ तक, ये कितना निकल के आया दोस्तों हम लोगों का नाइन रूट थ्री आया, ठीक है। अब मुझे बताएं आप लोग, यहाँ मैंने टी नाम दिया था, है ना, P Q R S T. अच्छा यहाँ भी मैं, यहाँ मैं यू नाम दे देता हूँ, ठीक है, यहाँ मैं वी नाम दे देता हूँ और यहाँ मैं डब्ल्यू नाम दे देता हूँ, ठीक है, ऐसा कर लिया मैंने। अच्छा ये वाला नाइन रूट थ्री तो मुझे बताओ एस से लेके यू तक भी नाइन रूट थ्री होगा या नहीं दोस्तों?
पिछले, पिछले क्वेश्चन में यही करा था ना हमने, एक ही पॉइंट से अगर दो टेंजेंट जा रहे हैं एक ही पॉइंट से, तो दोनों टेंजेंट की लंबाई बराबर, ये नाइन रूट थ्री तो वो भी नाइन रूट थ्री, ठीक है। अब आप लोग ध्यान से देखिएगा, लगभग काम हमारा बहुत हद तक हो चुका है, हमें चारों साइड्स निकालनी है, लेकिन अभी ये निकला है। दोस्तों यहाँ साठ डिग्री था, यहाँ भी साठ डिग्री है, मतलब मैं यहाँ से एक लाइन लेके आऊँगा तो वो भी सेम यहाँ तीस डिग्री होगा और पूरा का पूरा सेम मामला होगा, उसका भी जो ये लंब होगा वो नौ सेंटीमीटर का होगा, यानी जो ट्रायंगल इधर था वही ट्रायंगल इधर बना हुआ है, पूरा का पूरा कॉपी है। इसका मतलब ये नाइन रूट थ्री तो ये भी कितना होगा, नाइन रूट थ्री होगा, ठीक है। ऐसे मुझे बताएं, ये नाइन रूट थ्री तो फिर ये वाला हिस्सा भी कितने का हो जाएगा, नाइन रूट थ्री का हो जाएगा, ठीक है। चलिए ध्यान देना, अब ध्यान दें आप लोग, ये दोनों एक ही जैसे थे, ये भी साठ डिग्री वाला मामला था, ये भी साठ डिग्री वाला, लेकिन ऊपर के दोनों पता है कितने कितने के हैं, एक सौ बीस बीस के हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग यहाँ लेके आओ इसको सेंटर में, ये ले आए हम लोग इसको सेंटर में, ठीक है, ये ठीक है, ये सेंटर में ले आए। जैसे हमने नीचे करा ना पूरा का पूरा ट्रायंगल बना के, ऐसे ही अब हम ऊपर भी कर लेंगे। अब मुझे बताओ, मैं इसको जोड़ दूं फिर से, सेम जैसे नीचे करा ऐसे ही ऊपर, तो ये नाइन्टी बन जाएगा दोस्तों आप लोगों का। अच्छा ये कितना बनेगा आपका, ये साठ बनेगा, साठ, क्योंकि ये एक सौ बीस है ना, तो ये साठ बनेगा, आधा होगा एक सौ बीस का। अब दोस्तों मुझे बताओ ये कितना बचा, तीस बचा, तीस। ट्रायंगल के तीनों एंगलों का योग एक सौ अस्सी होता है, एक सौ अस्सी में से इन दोनों को माइनस कर दो तो यहाँ तीस बचा है, ठीक है। चलिए अब बड़ी आसानी से आंसर आ जाएगा। अब मैं फिर से इस ट्रायंगल को बाहर ले रहा हूँ, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिएगा आप लोग दोस्तों, मैं बाहर इसलिए लेता हूँ ताकि आपको बहुत बेहतर समझा पाऊँ, मैं बता तो वहाँ भी सकता हूँ, ठीक है, लेकिन मैं ऐसा समझाता हूँ जिससे सभी को समझ में आए। तो दोस्तों ये हो गया हमारा साठ डिग्री, ये हो गया हमारा तीस डिग्री और यहाँ चल रहा है हमारा नब्बे डिग्री, ठीक है। अब आप लोग ध्यान देना, तीस डिग्री, साठ डिग्री, नब्बे डिग्री, हम लोगों ने ऑलरेडी याद कर रखा है कि तीस डिग्री जहाँ होता है ना उसके सामने वाली साइड वन की होती है। तीस डिग्री ये रहा, इसके सामने वाला यहाँ है, ये वन होगा। और सिक्सटी डिग्री के सामने वाला रूट थ्री होता है, ये सिक्सटी डिग्री के सामने वाला रूट थ्री होगा। और हाइपोटेनियस कर्ण हमेशा दो होगा, तो ये मैंने दो लिख लिया यहाँ पे। दोस्तों अब हमें पता है कि ये जो है ना ये रेडियस है और ये नौ सेंटीमीटर की है रेडियस, ठीक है। अब मुझे बताओ यहाँ पे नौ सेंटीमीटर वन के बराबर होंगे, रूट थ्री के बराबर या दो के बराबर? तो दोस्तों ये वी से ओ तक है, ये वी से ओ तक हमारे पास रूट थ्री है, तो ये रूट थ्री किसके बराबर होगा, नाइन सेंटीमीटर के बराबर होगा। आई बात समझ में आप लोगों को, ठीक है। ये होगा नाइन सेंटीमीटर के बराबर। अब मुझे बताएं रूट थ्री बराबर नाइन सेंटीमीटर, तो ये कितने टाइम्स चल रहा है? अच्छा इसको कितने टाइम्स नहीं, आप तो यहाँ से ये बताओ कि वन रेशियो बराबर कितना होगा।
Nine by root three centimetre होगा वन रेशियो बराबर, ठीक है। दोस्तों ये बहुत बेसिक चीज़ है, बहुत आराम से बता रहा हूँ मैं, आप लोग इसको बहुत जल्दी जल्दी भी कर सकते हैं ना। अच्छा ये रूट थ्री इधर बटे में आ गया। अब वन रेशियो को थोड़ा और सिस्टमेटिक कर लेते हैं, रूट थ्री से रेशनलाइज कर लेते हैं, परिमेयकरण कर लेते हैं। आप नहीं भी करोगे तो चलेगा, है ना। चलिए रेशनलाइज कर दिया, root three root three three हो गया, थ्री से इसको नाइन को काट दो तो ये हो गया हमारा थ्री रूट थ्री। अगर वन रेशियो बराबर थ्री रूट थ्री सेंटीमीटर है, ठीक है, तो दोस्तों हमें निकालना है ये पीवी। अगर पीवी आ जाता है तो फिर ये भी आ जाएगा, है ना, तो हम पीवी निकाल लेते हैं। तो वन रेशियो बराबर three root three, one ratio बराबर थ्री रूट थ्री, और ये पीवी वन रेशियो ही है, यानी वन रेशियो किसके बराबर आया है हमारा थ्री रूट थ्री के बराबर आ गया है, ठीक है। तो दोस्तों मुझे बताएं पी से लेके वी तक ये जो पोर्शन है ये कितने का हो गया हम लोगों का, थ्री रूट थ्री का हो गया। तो मुझे बताएं अगर पी से वी तक, पी से लेके टेंजेंट जा रहा है तो पी से यू भी तो टेंजेंट जा रहा है, फिर ये भी थ्री रूट थ्री का होगा। और दोस्तों जिस प्रकार से इधर भी साठ इधर भी साठ, तो इधर नौ रूट थ्री तो इधर भी नौ रूट थ्री था, इधर एक सौ बीस तो इधर भी एक सौ बीस, तो इधर थ्री रूट थ्री है तो ये भी क्या होगा थ्री रूट थ्री होगा। और दोस्तों ये थ्री रूट थ्री है, अगर ये टेंजेंट है तो ये भी थ्री रूट थ्री होगा। फिर आया समझ में आप लोगों को? ये क्वेश्चन ये लेवल हो गया था मेंस 2017 में जाते जाते। ये फर्क है 2013 के पेपरों में और 2017 के पेपरों में। मैंने आपको भी 2013 का भी क्वेश्चन कराया और ये 2017 का भी क्वेश्चन कराया। आप डिफरेंस समझ लें लेवल में, ठीक है, कितना डिफरेंस था, ठीक है। लेकिन ये हमें बहुत अच्छी चीज़ें सिखाते हैं, इनसे हम एग्जाम में लड़ सकते हैं चाहे कितना ही डिफिकल्ट पेपर हो, ठीक है। चलिए अब हमें बताना है परिमाप, चारों भुजाएं जोड़ के बतानी है। तो चारों भुजाएं जोड़ के बतानी है तो देखो पहले एस आर को जोड़ लेते हैं, नौ रूट थ्री नौ रूट थ्री, कितना रूट थ्री हो गया ये अट्ठारह रूट थ्री हो गया, एटीन रूट थ्री, ये जुड़ गया नीचे वाला। अब ऊपर वाला जोड़ लेते हैं, three root three three root three, तीन और तीन छः रूट थ्री हो गया। अब इधर वाला जोड़ लेते हैं, nine root three plus three root three, twelve root three हो गया। अब इधर वाला जोड़ लेते हैं, nine root three plus three root three, ये भी हो गया हमारा ट्वेल्व रूट थ्री। तो दोस्तों सभी को जब हम जोड़ेंगे, अठारह और छः कितना हो गया चौबीस, बारह और बारह चौबीस, अड़तालीस रूट थ्री हम लोगों का हो गया आंसर, ठीक है। चलिए इसी के साथ अब हम अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं। देखिए आप लोग अगला क्वेश्चन, ठीक है। तो ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, ठीक है। देखिए आप लोग इस क्वेश्चन में क्वेश्चन का टाइप तो सेम है आपके पास। इस क्वेश्चन में हमें एडीसी बराबर 90 डिग्री दिया है। देखिए पिछले क्वेश्चन में क्या था, रेडियस देके साइड्स पूछी थी हम लोगों से, इसमें इन्होंने कुछ साइड्स देके हमसे रेडियस पूछ ली है, ठीक है। अब आप लोग ध्यान देना, एंगल एडीसी हमारे पास 90 डिग्री का है। चलिए मैं यहाँ 90 लिख लूँ, एडीसी मतलब ये वाला 90 का है, ठीक है, ये मैंने लिख लिया यहाँ पे 90, इसको रेड से बना देते हैं थोड़ा सा। चलिए ये हो गया हम लोगों का 90, ठीक है। अब आप लोग ध्यान देना, जब भी किसी सर्कल में ऐसा पोर्शन आता है ना 90, दोस्तों बहुत जगह आएगा ये, ठीक है, कि सर्कल के किसी एक कॉर्नर पे यहाँ 90 बन गया, तो आप लोगों का दिमाग है ना अलग ही प्रकार से चलना चाहिए। क्वेश्चन तो गया भाड़ में, पहले अलग ही प्रकार से चलना चाहिए। कैसे चलना चाहिए मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, उससे पहले आप लोग ध्यान दें। आ, हमें क्या क्या दिया है, चलिए पहले यही कर लेते हैं। अच्छा मुझे ये बताएं, रेडियस निकालनी है हमें, तो मैं पहले इसको जोड़ लूँ, यही रेडियस होगी ओ से लेके एस तक, सर्कल तक रेडियस। और मुझे बताएं एस पॉइंट पे 90 डिग्री होगा या नहीं होगा? सेंटर से आने वाली लाइन टेंजेंट के ऊपर 90 गिरेगी। इधर इधर भी, अब आप इधर भी जोड़ो, ये आर से जुड़ गई, ये भी सेंटर से यहाँ आने वाली लाइन 90 की होगी, होगी या नहीं होगी, ठीक है। अब मुझे बताओ ये भी 90, ये भी 90, ये भी 90, तो ये कितने का होगा? टोटल 360 होता है। 360 में से 90 90 90, 270 गए तो ये भी 90 का बचा। तो दोस्तों आपको ये बात दिमाग में फिट रखनी है कि एक कोना अगर 90 का दिया होता है तो ये चारों कोने 90 के बन जाते हैं, ये याद रखना आप लोग, ठीक है। ये बहुत काम की बात है, ये बहुत यूज होगा अभी आगे जाके, ठीक है। एक कोना अगर 90 का दिया है तो फिर चारों के चारों कोना सी 90 के होंगे, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अब इससे क्या फायदा मिलेगा हमें ये देख लेते हैं हम लोग, ठीक है। आपको जो पूरा का पूरा बीसी दिया है यहाँ पे वो 38 का दिया है, ये बीसी पूरा 38 का है, ठीक है। सीडी पूरा 28 का, ये सीडी 28, बीपी 25 का है। चलो शुरुआत हम बीपी से करते हैं, ऐसा क्यों कर रहे हैं देखिए आप लोग। ये जो बी से पी है ना, बी से पी, ये हमें कितने का दिया है, 25 का दिया है, ठीक है। अब मुझे बताओ अगर बी से पी 25 का दिया है तो बी से क्यू भी 25 होना चाहिए, होना चाहिए या नहीं? एक ही पॉइंट से दो टेंजेंट अगर सर्कल पे डालोगे तो बराबर होंगे। अब दोस्तों देखो आपको बी से लेके सी तक इन्होंने 38 दिया है, बी से लेके सी तक कितना दिया है, 38 दिया है। 38 में से 25 हटाओ, अच्छी 38 में से अगर आप 25 हटाओगे तो आपके सामने यहाँ 13 बचेगा, ठीक है। अब देखिए सी से लेके डी तक आपको 28 दिया है। सबसे पहली बात तो सी से एक टेंजेंट यहाँ, एक टेंजेंट यहाँ, अगर सी से क्यू 13 है तो सी से आर भी कितना होगा, 13 होगा, ये हो गया 13 हमारा। अब सी से डी हमें 28 दिया है दोस्तों, पूरा का पूरा 28 है, 28 में से 13 माइनस कर दो, 28 में से 13 माइनस करेंगे तो ये कितना होगा, 15। दोस्तों अगर ये 15 तो फिर ये भी कितना होगा, 15 होगा। डी पॉइंट से जाने वाले दो टेंजेंट 15 होंगे, ठीक है। क्या आप पहचान गए रेडियस क्या होगी? रेडियस मतलब ये ओ एस या ओ आर, इनको रेडियस बोलेंगे हम। क्या ये 15 तो ये भी 15 होगा। दोस्तों क्या होता है जब चारों एंगल 90 90 के बनते हैं ना, तो दो संभावनाएं सामने आती है हमारे सामने। अच्छे से समझना इस चीज को।
जब भी 90 90 बनता है ना तो दो प्रकार के, या तो वो स्क्वायर हो सकता है, स्क्वायर यानी Hindi में मैं जिसे वर्ग बोलूँगा, ठीक है, वर्ग बोलते हैं जिसे हम लोग, या फिर 90 90 एक वो भी होता है जिसे हम आयत बोलते हैं, रेक्टेंगल बोलते हैं, रेक्टेंगल बोलते हैं, आयत बोलते हैं। अभी हमें बस यही पता है कि चारों एंगल 90 90 के, ठीक है। तो दोस्तों अभी तो ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, दोनों में से कोई भी हो सकता है, अभी हम कंफर्म नहीं कर पाए कि कौन है, है ना। इसमें क्या होता है कि साइड्स, ये साइड अगर दो की है तो ये एक की होती है, लेकिन इसमें हर साइड, ये दस की तो ये भी दस की तो ये भी दस की तो ये भी दस की होगी, हर साइड दस की होती है, लेकिन इसमें पड़ोस वाली साइड्स अलग अलग होती है। दोस्तों इसमें आप लोग देख रहे हैं, ये देखिए चारों, इसकी चारों साइड में से पड़ोस पड़ोस वाली साइड बराबर है, और पड़ोस वाली साइड बराबर केवल किसके अंदर होती है, स्क्वायर के अंदर होती है, वर्ग के अंदर होती है। तो इसलिए हमने सेटिस्फाइड कर दिया कि ये जो क्वाड्रिलेटरल है, ये जो चतुर्भुज है, ये एक स्क्वायर है, वर्ग है, न कि आयत है, रेक्टेंगल है, ठीक है। दोस्तों आप लोगों को इस बात को ध्यान में रखना है, ठीक है, कि जब भी एक कोने पे ये बनेगा तो फिर ये चतुर्भुज जो बनेगा वो क्या होगा, एक स्क्वायर होगा, एक वर्ग होगा, ठीक है। ये बात ध्यान रख लेना आप लोग, ठीक है, अच्छे से। चलिए अब आप लोग ध्यान देना, अगर ये वर्ग है तो फिर तो इसकी सभी भुजाएं बराबर होंगी, ये दस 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 मतलब ये पंद्रह ये पंद्रह तो ये भी पंद्रह और ये भी पंद्रह, इसका मतलब दोस्तों ये रेडियस थी, ये रेडियस कितनी हो गई हम लोगों की, पंद्रह हो गई, ये रेडियस पूछी थी पंद्रह, आंसर हो गया, ठीक है। चलिए आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर करें, आपके घर में जितने भी मोबाइल हैं उनसे सब्सक्राइब कर दें चैनल, ठीक है, क्योंकि दोस्तों क्या है कि मुझे लाइव क्लासेस चलानी है कुछ ही दिनों में, और लाइव क्लासेस के लिए मिनिमम मुझे एक हज़ार सब्सक्राइबर चाहिए होते हैं, और अभी मेरे पास लगभग छः सौ पचहत्तर या सत्तर ऐसे कुछ सब्सक्राइबर हैं, ठीक है। तो आप लोग सब्सक्राइब ज़्यादा से ज़्यादा करवाएं चैनल को, ठीक है। चलिए अब मैं आगे बढ़ा रहा हूँ, देखिए आप लोग ये क्वेश्चन आया। दोस्तों अभी तक क्वेश्चन में क्या था, एक चतुर्भुज बन रहा था चार साइड वाला, अब ये क्या बन गया, एक ट्रायंगल बन गया है, ठीक है, एक त्रिभुज बन गया है हमारे सामने, ठीक है, है ना। तो दोस्त देखिए आप लोग, ठीक है, इस क्वेश्चन ने हमें ए बी भी दिया, बी सी भी दिया है, सी ए भी दिया, A B B C C A, और पूछा है कि ए डी बी और सी एफ बताओ। तीनों बड़ी बड़ी साइड्स दे दी A B B C C A, और उनके अंदर की चीजें पूछ रहे हैं, ए डी बताओ, बी बताओ, सी एफ बताओ। दोस्तों इसका कोई फॉर्मूला नहीं है, ठीक है, लेकिन ये क्वेश्चन बहुत बड़ी डिफिकल्ट चीज नहीं है, ठीक है। उन्होंने हमसे ए डी भी पूछा है, बी भी पूछा है, सी ए भी पूछा है, ठीक है। मैं आप लोगों को एक एक करके बताता हूँ। आप लोग बहुत अच्छे समझते हैं कि ए से लेके डी तक अगर एक्स होगा, ए से जाने वाला टेंजेंट डी पे गया है, ए से जाने वाला टेंजेंट एफ पे भी गया है, तो ये वाला पोर्शन भी एक्स का होगा, ये आप समझते हैं, ठीक है। अच्छा, इन्होंने हमें ए बी पूरा कितने का दिया है, ए से लेके बी तक बारह दिया है। दोस्तों ये पूरा अगर बारह का है, पूरा का पूरा, तो मुझे बताओ अब मैं इसको क्या बोलूँगा? अगर ये पूरा बारह है तो ये बारह माइनस एक्स हो जाएगा या नहीं हो जाएगा?
है ना। ये पूरा बारह है तो बारह में से एक्स हटा दो, इधर बचेगा बारह माइनस एक्स। और अब मुझे बताओ बी से एक टेंजेंट ये रहा, बी से एक टेंजेंट ये रहा, तो ये बारह माइनस एक्स अगर होगा तो ये भी कितना होगा, बारह माइनस एक्स, ठीक है। अच्छा अब ध्यान दें, हमें बी सी भी दिया है, देखिए इन्होंने ए बी हमें बारह का दिया है, बी सी हमें आठ का दिया है, और ये जो सी ए दिया है ना हमें, ये हमें दस का दिया है, ठीक है। तो दोस्तों अब आप मुझे बताएं, ये पूरा आठ का है और ये बारह माइनस एक्स का है, पूरे में से इसको माइनस कर दें हम, तो ध्यान देना आठ में से माइनस करना है हमें बारह माइनस एक्स को, ठीक है, आठ में से इसको माइनस करना है। अच्छा ये माइनस साइन अंदर जाएगा तो आठ माइनस बारह और माइनस माइनस प्लस एक्स हो जाएगा ये, ठीक है, है ना। अब देखिए आप लोग, एक्स तो प्लस का हो गया और आठ माइनस बारह यानी माइनस चार, यानी एक्स माइनस चार बचा हम लोगों के पास, यानी ये ई सी जो आया हमारा ये एक्स माइनस चार आ गया। दोस्तों अब ये अगर एक्स माइनस चार हो गया तो मुझे बताएं ये वाला पोर्शन भी कितने का हो जाएगा, एक्स माइनस चार का हो जाएगा, हो जाएगा या नहीं, और ये तो पहले से ही एक्स। अब ध्यान देना इस पॉइंट पे आके अब बस रुक गए हम लोग, एक्स माइनस चार और एक्स दोनों को जोड़ के बराबर में दस रख दें हम लोग, एक्स माइनस चार और एक्स दोनों को जोड़ के बराबर में दस, ठीक है। तो ध्यान देना एक्स माइनस चार ये हो गया प्लस एक्स जो बराबर है दस के, एक्स और एक्स हो गए दो एक्स, और ये चार उधर जाके चौदह हो गया, तो एक्स बराबर कितना हो गया दोस्तों हम लोगों का सात हो गया, सेवन हो गया, ठीक है। बस आ गया हमारा आंसर। अब आप मुझे बताओ इन्होंने एडी पूछा था, एडी क्या है हमारे पास, एक्स है, एक्स की वैल्यू सेवन लाए हम तो एडी हो गया हमारा सेवन। इन्होंने बी पूछा है दोस्तों, बी ये रहा, बी है हमारा बारह माइनस एक्स, बारह माइनस एक्स और एक्स का वैल्यू सेवन है, सेवन यहाँ रखो एक्स की जगह, तो बारह में से सात जाएंगे तो दोस्तों कितने बचेंगे, पाँच बचेंगे। इन्होंने हमसे सी एफ पूछा है, सी एफ तीसरा, सी एफ यानी एक्स माइनस चार, एक्स माइनस चार यानी एक्स की जगह सेवन रखो, एक्स सेवन है ना हमारा, सेवन माइनस फोर कितना हो जाएगा थ्री। ये आंसर हो गया दोस्तों, ठीक है। एग्जाम में कोई भी एक पूछा जा सकता है, मैंने तीनों बता दिया आप लोगों को, ठीक है। चलिए अब मैं आगे बढ़ा रहा हूँ आप लोगों को, देखिए मेंस दो हज़ार सोलह का क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है। बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं है ये, ये मेंस दो हज़ार सोलह में पूछा गया है। इसमें हमें ए बी बराबर ए सी दिया गया है, ये साइड जो है ना ए बी, ये ए सी के बराबर, इस साइड के बराबर है। तो दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि अब बताओ चारों ऑप्शन में से कौन सा एक सही होगा ये ऑप्शन से। क्या ये बी पी और पी सी बराबर होंगे, या बी पी जो है वो बड़ा होगा पी सी से, मतलब इन दोनों के बारे में चारों ऑप्शन में रिलेशन है। क्या बी पी जो है पी सी का आधा होगा, ये बी पी और पी सी, ठीक है, यही डिस्कस चल रहा है, और ए बी और ए सी बराबर है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बड़ी आसानी से हो जाएगा। देखें आप लोग, शुरू करते हैं। अच्छा, यहाँ मैं पहले नाम लिख दूँ कुछ, ये डी रख देता हूँ मैं और यहाँ पे मैं नाम रख देता हूँ ई, ठीक है। चलिए, अगर ए डी आपके सामने एक्स है तो दोस्तों ए से लेके ई भी एक्स होगा, एक ही पॉइंट से टेंजेंट डाले गए, ठीक है। अब ध्यान देना, हमें एक भी साइड नहीं दिया, बस हमें ये दिया है कि ए बी और ए सी बराबर है। ए बी और ए सी बराबर है मतलब ये पूरी लाइन और ये पूरी लाइन बराबर है। दोस्तों अगर मैं इसको वाई मान लेता हूँ, मेरे पास ए बी तो है नहीं जो मैं यहाँ बारह माइनस एक्स या तेरह माइनस एक्स लिख लूँ, मैं इसको वाई मान लेता हूँ, तो दोस्तों क्या ये भी वाई होगा? बताएँ सोच के आप लोग, क्या ये वाई तो ये भी वाई होगा? ये तो वाई होगा ही होगा। पहले मैं इसके बारे में बात कर रहा हूँ, इस लाइन के थ्रू ये बोल रहे हैं कि ए बी और ए सी बराबर है, तो दोस्तों अगर A B X plus Y होंगे तो ए सी भी तो एक्स प्लस वाई होगा ना, तो ये वाई होगा इतना इतना। अब मुझे बताएँ दोस्तों, अगर ये बी से जाने वाला टेंजेंट यहाँ भी गया है, यहाँ भी गया है, ये दोनों टेंजेंट बराबर, ये वाला वाई तो ये वाला भी वाई होगा। सी से भी एक टेंजेंट यहाँ गया, एक टेंजेंट यहाँ गया, ये वाला वाई, ये वाला वाई तो ये वाला भी वाई होगा। तो दोस्तों आंसर आ गया, बीपी और पीसी जो है ना वो आपस में बराबर है, जो वैल्यू बीपी की है वही वैल्यू पीसी की है, तो ये दोनों हो गए बराबर, ठीक है। तो इसलिए ऑप्शन ए इज करेक्ट, ठीक है। ये मेंस 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ाते हैं हम लोग, और अच्छा क्वेश्चन आया है हम लोगों के सामने। ये तीसरा पैटर्न आ गया हमारे सामने, ठीक है। पहले पैटर्न में हमने क्वाड्रिलेटरल पढ़ा, क्वाड्रिलेटरल मतलब चतुर्भुज, फिर हमने ट्रायंगल वाला पढ़ा, ट्रायंगल वाला मतलब ये, और अब हमारे पास ये एक नया पैटर्न आ गया, ठीक है। मैंने आपसे कहा था तीन पैटर्न होंगे, ठीक है। चलिए, ऐसा शेप अगर जब भी दिखता है तो हमें ये बात याद रखनी पड़ेगी। क्या बात याद रखनी पड़ेगी, देखिए आप लोग इसमें क्या है, पहले ध्यान देना, ये एक ट्रायंगल एबीसी बना हुआ है, ठीक है, और ये लाइन सीधी सीधी भी जा रही है सर्कल के ऊपर भी। तो दोस्तों होता क्या है कि टू ए क्यू, ए से लेके क्यू तक, मतलब ये एक टेंजेंट है, स्पर्श रेखा है, स्पर्श रेखा को अगर डबल कर दोगे तो वो किसके बराबर आ जाएगा पता है, A B plus B C plus C A, A B plus B C plus C A, मतलब ट्रायंगल के परिमाप के बराबर आ जाएगा, A B plus B C plus C A. अगर आप किसी भी एक टेंजेंट को, जैसे ये ए क्यू को अगर आप डबल कर दोगे, स्पर्श रेखा को डबल, तो वो किसके बराबर हो जाएगा, ट्रायंगल के परिमाप के A B plus B C plus C A के बराबर हो जाएगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अच्छा, ए क्यू की जगह ए आर भी हो सकता है, क्योंकि दोस्तों ए क्यू और ए आर तो बराबर है ना, एक ही पॉइंट से डाले गए टेंजेंट है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ऐसा क्यों हो गया, ये two A Q A B plus B C plus C A के बराबर क्यों हो गया, ये हम लोग जान लेते हैं, ठीक है। चलिए तो दोस्तों देखिए आप लोग, अगर मैं बात करूं ए क्यू की, किसकी बात करूं मैं, ए क्यू, ठीक है, ये मैं बात कर रहा हूं ए क्यू की। दोस्तों मैं ए क्यू को A B plus B Q लिख सकता हूं, A B plus B Q. A Q को क्या मैं A B plus B Q लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं। लेकिन रुकिए आप लोग, क्या बी पी और बी क्यू बराबर हैं? क्या ये बी पी और बी क्यू बराबर है? बिल्कुल बराबर है। अरे भैया एक ही पॉइंट से जाने वाले दो टेंजेंट जो सर्कल के ऊपर गए हैं वो बराबर होंगे या नहीं होंगे? होंगे या नहीं होंगे बताएं मुझे। तो ध्यान देना आप लोग, ए क्यू बराबर A B plus B Q, ये मैं लिखने जा रहा हूं ए क्यू बराबर A B plus B Q, लेकिन बी क्यू मैंने नहीं लिखा, मैं रुक गया। मैं इसलिए रुक गया क्योंकि मैं बी क्यू की जगह अब मैं बी पी लिखने वाला हूँ, क्योंकि बी क्यू और बी पी बराबर हैं आपस में। तो दोस्तों मैं यहाँ बी पी लिख सकता हूँ या नहीं लिख सकता हूँ, ये बताएं आप लोग। समझ आया आप लोग? नहीं आया हो तो इधर देखें। अब मैं इधर ए आर को ले रहा हूँ, ए आर, ए आर को मैं दोस्तों A C plus C R लिख सकता हूँ। ए सी तो मैंने लिख लिया, लेकिन मैं सी आर नहीं लिखूंगा क्योंकि सी से आने वाला टेंजेंट और सी से यहाँ आने वाला टेंजेंट बराबर होगा। यानी ये जो सी आर लिखने जा रहा हूँ मैं सी आर की जगह क्या लिखूंगा, सी पी लिखूंगा। क्या लिखूंगा मैं, सी पी लिखूंगा। आया दोस्तों आप लोगों को इतना समझ में? ठीक है। ऐसा क्यों कर रहे हैं हम लोग, हम ये यहाँ, यहाँ काट, यहाँ वाली लाइन को काट के हम इससे जोड़ रहे हैं, ठीक है। ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चन इसी पे बेस्ड होते हैं, ठीक है। देखिए मैं आपको अभी पूरा और डिटेल बताता हूँ। अब इनको जोड़ दो आप लोग, A Q plus A R, ठीक है, ये तो जुड़ के A Q plus A R हो गया। अब दोस्तों मुझे ये बताएं, इधर जो है एक ए बी हो गया, एक ए सी हो गया, और ये दोनों लोग B P plus C P, ठीक है। चलिए अब दोस्तों मुझे बताएं, A Q plus A R है, आपको बहुत अच्छे से पता है कि ये ए क्यू टेंजेंट है, ए आर भी टेंजेंट है, ये दोनों की दोनों स्पर्श रेखाएं हैं, ए क्यू और ए आर, और ये स्पर्श रेखाएं दोनों बराबर होंगी क्योंकि ये एक ही पॉइंट से आई हुई हैं। तो मुझे बताओ मैं ए आर को भी ए क्यू लिख सकता हूँ या नहीं लिख सकता हूँ, इसकी जगह भी ए क्यू। तो दोस्तों मुझे बताओ ए क्यू और ए क्यू कितने ए क्यू हो गए, टू ए क्यू हो गए, या आप चाहो तो टू ए आर भी लिख सकते हो, ए क्यू को ए आर बना लो। समझ में आया दोस्तों? तो ये टू ए क्यू हो गया मेरे पास। अब इधर आए आप लोग, A B plus A C plus दोस्तों B P plus C P, B P plus C P, ये और ये, इन दोनों को मैं बी सी के बराबर लिख दूं, दोनों को बी पी प्लस सी पी को मैं किसके बराबर लिख रहा हूं, बी सी के बराबर। ये रिलेशन हमें चाहिए था। ये देखिए जो मैंने लिखा हुआ है, ये मैंने लिखा हुआ है, ये मैं ले आया। अब ये देखिए मैं एक बार फिर से इसको याद कर लेते हैं हम लोग कि दोस्तों एक स्पर्श रेखा जो होता है ना टू ए क्यू, ए क्यू ये स्पर्श रेखा है, इसका अगर आप डबल कर दोगे तो वो इस ट्रायंगल के परिमाप के बराबर हो जाएगा, A B plus B C plus C A के बराबर हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। ये देखिए आप लोग, ये रहा हमारा क्वेश्चन, इसी पे बेस्ड है ये क्वेश्चन, ठीक है, है ना, ये पूछे गए एग्जाम्स में क्वेश्चन, ठीक है। पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल एबीसी अड़तीस, परिमाप दिया इस त्रिभुज का अड़तीस, परिमाप मतलब A B plus B C plus C A दिया है हमें, तो ए पी बताना है कितना होगा। दोस्तों हमें बहुत अच्छे से पता है कि टू ए पी बराबर होता है A B plus B C plus C A, ये हम पढ़ के आए हैं अभी। टू ए पी जो होता है वो बराबर A B plus B C plus C A, ये पढ़ के आए हैं। तो दोस्तों इन्होंने हमसे ए पी पूछा है, तो मुझे बताएं A B plus B C plus C A यानी कि परिमाप, तीनों को जोड़ दिया मतलब उसे हम परिमाप बोलते हैं, पेरीमीटर, वो हमें अड़तीस दिया गया है, तो मैं यहाँ अड़तीस लिख दूँ तीनों की जगह। अब मुझे बताओ ए पी की वैल्यू कितनी आएगी, अड़तीस के बट्टे में दो जाएगा तो कितना हो गया हमारा आंसर, उन्नीस हो गया, ठीक है। आया समझ में आप लोगों को? बहुत अच्छा समझ में आया होगा, उम्मीद है मेरी ऐसी, जरूर आया होगा आप लोगों को समझ में। दोस्तों प्लीज़ रिक्वेस्ट है आप लोग सब्सक्राइब जरूर करवाएं चीज़ों को, ठीक है। चलिए थैंक यू वेरी मच।